नमस्कार दोस्तों, भोपाल समेत मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के मौसम में बदलाव तो अगले तीन दिनों तक उतार चढ़ाव के साथ परिवर्तन भी होगा। कुछ जगहों पर मध्य प्रदेश में बूंदाबांदी तो कुछ जगहों पर मौसम साफ भी है। ऐसे में दोस्तों ठंड कितनी ज़्यादा पड़ेगी और कितना मौसम बदलेगा, सही जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की माने तो जबलपुर, कटनी, भोपाल समेत मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में बदलाव देखा जा रहा है, परिवर्तन भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बादलों के वजह के साथ विभिन्न क्षेत्रों में बदलाव और परिवर्तन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों कुछ जगहों पर बूंदाबांदी के साथ मौसम बदला है तो कुछ जगहों पर आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान ठंड जो है यहाँ पर वृद्धि देखने को मिल सकती है। लेकिन पंद्रह तारीख के बाद ही दोस्तों अच्छी खासी ठंड पड़ेगी। भले ही दोस्तों दो संभागों में कुछ जगहों पर बूंदाबांदी के आसार है। मध्य प्रदेश में आने वाले दिनों में जो है दो रंग देखने को मिलेंगे मौसम में, जहां पर उत्तर भारत में बर्फबारी और उत्तर पश्चिम हवाओं के असर के चलते पंद्रह तारीख के बाद दोस्तों ठंड बढ़ने का अनुमान है। वही दोस्तों नवंबर के आखिरी सप्ताह तक ग्वालियर चंबल संभाग में बादल छाए रहने के साथ हल्की बारिश के समान उत्तरी हवाओं के चलते चार डिग्री तक तापमान में गिरावट आएगी, ठिठुरन बढ़ेगी। और मध्य प्रदेश मौसम विभाग के मुताबिक आज जो मौसम में किसी बड़े परिवर्तन तो नहीं होगा, हालांकि तापमान में हल्का उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। भोपाल में सुबह धुंध छाई रहने के कारण हवाओं की गति आठ से दस किलोमीटर प्रति रह सकती है। अधिकतम तापमान बत्तीस और न्यूनतम सोलह डिग्री तक रहने का आसार है। अगले सप्ताह तक तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक नीचे पहुंचने का अनुमान है। वहीं नवंबर के आखिरी सप्ताह तक ग्वालियर चंबल संभाग में हल्की बारिश भी हो सकती है। एमपी मौसम विभाग की माने तो वर्तमान में दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर मध्य समुद्र तल से तीन पॉइंट छह किलोमीटर ऊंचाई के ऊपर यहाँ पर ऊंचाई पर एक चक्रवाती परिसंचरण तंत्र भी सक्रिय है। ऐसे में भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन में रात जो है सर्द रही, दिन में तीस डिग्री के आसपास तापमान। अमरकंटक, पचमढ़ी, मंडला, राजगढ़, शाजापुर, गुना जैसे शहरों में रात का तापमान पंद्रह डिग्री से नीचे, दिन का तापमान तीस डिग्री के आसपास है। हिल स्टेशन पचमढ़ी, शाजापुर, अमरकंटक में भी तापमान में गिरावट और परिवर्तन देखा जा रहा है। मध्य प्रदेश में लगातार बदलाव के साथ भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन समेत रातें ठंडी होने लगी और तीस डिग्री के आसपास भी तापमान जा रहा है। मध्य प्रदेश में पचमढ़ी, शाजापुर, अमरकंटक समेत उतार चढ़ाव जारी है। जबलपुर में अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन में तीस इकतीस के करीब तापमान बादल छाए रहेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों कटनी की बात की जाए तो कटनी में उतार चढ़ाव के साथ बादल भी छाए हुए नजर आ रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों पूरे के पूरे भोपाल में अठारह उन्नीस रात के समय दिन में तीस इकतीस बादलों के अजय के साथ परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सीधी में उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय तीस इकतीस के करीब तापमान बादलों के अजय के साथ परिवर्तन रहेगा। बड़वानी में उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय तैंतीस के आसपास तापमान रहेगा। बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी है। ग्वालियर में बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी है। धार में अठारह उन्नीस रात के समय दिन में बत्तीस के आसपास तापमान बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी देखा जा रहा है। पूरे के पूरे उज्जैन के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी है। हरदा में अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन के समय बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा। शुक्रवार शनिवार तक बादल भी छाएंगे। शिवपुरी में बादल छाएंगे। मंदसौर में अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन के समय तीस इकतीस बत्तीस के करीब तापमान रहेगा। रायसेन में बादल छाएंगे, मौसम साफ है। पूरे विदिशा में सोलह सत्रह रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाएंगे। श्योपुर में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन। अशोकनगर में सत्रह अठारह रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाएंगे। पूरे सतना में उन्नीस बीस रात के समय तो दिन में तीस इकतीस बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन। गुना में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। खंडवा में बादल भी छाएंगे, परिवर्तन देखने को मिलेगा। डिंडोरी में सत्रह अठारह रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाएंगे।
इसी के साथ होशंगाबाद में अठारह उन्नीस रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाने उतार चढ़ाव जारी। सिंगरौली में उन्नीस बीस इक्कीस रात के समय दिन में अट्ठाईस उनतीस बादलों के अवजय के साथ परिवर्तन भी देखा जा रहा है। यहाँ पर उमरिया में अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन के समय रतलाम में भी उतार चढ़ाव जारी है। राजगढ़ में सत्रह अठारह रात के समय तो दिन के समय दोस्तों यहाँ पर बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान मौसम साफ रहेगा। मौसम विभाग की मान तो बदलते मौसम के साथ यहाँ पर जो ना देवास में भी बादल छाने के उतार चढ़ाव जारी है। इसी के साथ छतरपुर के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी है। पूरे के पूरे अलीराजपुर के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर भिंड के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी भी जारी की गई। पूरे सागर में बादल छाए रहेंगे। नीमच में बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। इसी के साथ दतिया के मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। पूरे के पूरे पन्ना के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर दोस्तों पूरे के पूरे जो ना रीवा के मौसम में बदलाव है। सिवनी, शहडोल, टीकमगढ़ समेत मौसम में हलचल देखने को मिल रही है। तो ये था पूरे एमपी का मौसम।